Dosto aaj के इस वीडियो में हम bgm meaning in hindi यानी कि background music के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि background music kya hota hai. लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग कौन से शहर में रहते हो। अब जान लेते हैं कि background music क्या है। दोस्तों, फिल्मों में एक्शन सीन के दौरान या फिर सोशल मीडिया में चल रहे कुछ वीडियोस में ऊपर आप लोगों ने एक म्यूजिक जरूर सुना होगा, यानी कि फिल्म में जो भी एक्शन सीन आते हैं और सोशल मीडिया पे जो भी इन्फ्लुएंसर कुछ वीडियो बनाते हैं उसमें एक म्यूजिक प्ले होता है जो कि बैकग्राउंड के में धीमी गति से बजता रहता है। तो किसी भी वीडियो में जो भी म्यूजिक मुख्य सीन के अलावा काफ़ी कम वॉल्यूम में प्ले होता रहता है उसे background music कहते हैं। शॉर्ट में लोग इसे bgm कहते हैं, जिसका मतलब background music ही होता है। आज के समय में आप लोगों को अक्सर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि यूट्यूब, इंस्टाग्राम में इस तरह के background music बजते दिखते होंगे। अगर कोई क्रिएटर अपना कोई वीडियो बनाता है तो उस वीडियो को और भी अच्छा बनाने के लिए वह background music का इस्तेमाल जरूर करता है। background music लगाने से देखने वाले यूजर को वीडियो देखने में काफ़ी अच्छा होता है। तो अब हमने जाना background music के बारे में और अब जानते हैं कि bgm के कि bgm का full form क्या है। तो जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि background music को ही शॉर्ट फॉर्म में bgm कहते हैं और bgm का ही fullform background music होता है। और अब जानते हैं कि background music का इस्तेमाल कहाँ होता है। तो background music का ज़्यादातर इस्तेमाल मूवी में, वेब सीरीज़ में और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर क्रिएटर के द्वारा किया जाता है। तो इसी के साथ आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को हम खत्म करते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे azazkaladiya तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।